Hello friends, welcome back to my channel. हाजिर हूँ एक नई लव स्टोरी लेकर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कहानी की शुरुआत यू से होती है, जो स्किन केयर कंपनी की सीईओ है। असिस्टेंट बोलती है, आपकी एक मीटिंग है, उस मीटिंग में top ten successful business group आने वाले हैं। यू बोलती है, मुझे उन लोगों की बकवास सुनने के लिए वहाँ नहीं जाना। यू देखती है लिफ्ट बंद है तो स्टेयर से जा रही थी क्योंकि उसको एक क्लाइंट से मिलना था। तभी वो गिर जाती है। जब वो जागती है तब वो हॉस्पिटल में थी। वो सोचती है मुझे यहाँ से उस क्लाइंट से मिलने जाना होगा। यू देखती है उसका हाथ बड़ा लग रहा है और मिरर में देखने के बाद उसके होश उड़ जाते हैं क्योंकि वो पूरी तरीके से बदल गई थी, यानी वो मोटी हो गई थी। यू सोचती है एक रात में मोटी कैसे हो गई। तभी यू को पता चलता है वो पैरेलल वर्ल्ड में आ गई है जहाँ यू मोटी थी। यू को दूसरी वाली यू यानी मोटी वाली यू की मेमोरीज आती हैं। मोटी यू की सास उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी, बार बार मारती ही रहती थी। यू अपने हस्बैंड चैन से बोलती है मुझे एक बेबी सीटर को हायर करना है क्योंकि यू की एक बेबी थी और चैन की मोम को वो पसंद नहीं थी क्योंकि उसे पोती नहीं पोता चाहिए था। चैन बोलता है क्यों ना तुम घर पर ही रहो ना। यू बोलती है नहीं मुझे जॉब मिल गई है। चैन बोलता है नहीं तुम हाउसवाइफ बनकर ही रहो, मैं काम कर रहा हूँ ना। चैन की मोम भी बोलने लगती है ये लड़की घर भी संभाल नहीं सकती और अब जॉब भी करना चाहती है। यू दोबारा प्रेग्नेंट थी। इवन जब चैन की फैमिली को पता चलता है बेबी बॉय है तो चैन की मोम यू की केयर करने लग जाती है। यू को कोई भी काम नहीं करने देती। यू शॉपिंग पर जाती है। वो चैन की मोम को बोलती है मेरी बेबी की केयर करना, पर मोम को तो किटी पार्टी में जाना था तो चली जाती है। यू को नेबर से कॉल आता है तुम्हारे घर में गैस की स्मेल आ रही है। यू हॉस्पिटल में थी तभी उसका हस्बैंड चैन आके थप्पड़ मारता है, तुम यून का ख्याल भी नहीं रख सकती हो। यू बोलती है मैंने मोम को कहा था। चैन की मोम तो ऐसे बोलती है जैसे उसे कुछ पता ही नहीं था। तभी यू बेहोश हो जाती है। एक्चुअली में यू का मिसकैरेज हो गया था। चैन बोलता है पर हमारे पास अभी भी यून है, तुम टेंशन ना लो। चैन को उसकी गर्लफ्रेंड का कॉल आता है। ही बोलती है मैं प्रेग्नेंट हूँ और डॉक्टर ने बोला है लड़का आने वाला है। ये सुनकर चैन बोलता है मैं अभी आ रहा हूँ। हाय बोलती है divorce पेपर के साथ ही आना। चैन अपनी मोम को बोलता है हाय प्रेग्नेंट है। मोम बोलती है तो इसे divorce दे दो। चैन और मोम यू से जबरदस्ती divorce लेने के लिए जा रहे थे, तभी वो गिर जाती है। यू समझ जाती है ये दोनों एक टाइम पर गिरे इसीलिए वो यहाँ आ गई। यू बोलती है वैसे भी यू तो मैं ही हूँ ना, मैं तुम्हारे हस्बैंड को मजा चखाने वाली हूँ।
यानी रिवेंज लेने वाली है। यू के पास रिपोर्टर आते हैं, हमें आपसे बात करनी है, आपके साथ जो हुआ उसके बारे में। यू बोलती है क्या हुआ है? वो लड़की उसे वीडियो दिखाती है जिसमें चैन और मोम यू को फोर्सफुली ले जा रहे थे। शिव पूछती है आप हमें सच्चाई बताएं क्योंकि इस वीडियो पर मिलियंस व्यू आ गए हैं। यू सोचती है अब मजा आएगा। यू रोने लगती है और बोलती है मेरे हस्बैंड को लड़का चाहिए था पर मेरे मिसकैरेज के बाद वो मुझसे छुटकारा चाहता था। शिन बोलती है आप divorce लेना चाहते हो क्या? यू बोलती है नहीं मुझे नहीं लेना है। तभी मोम और चैन आ जाते हैं। मोम यहाँ स्वीट बन रही होती है। चैन यू को सूप पिला देता है। तभी यू को कुछ होने लग जाता है। नर्स बोलती है मैंने मना किया था ना, यू को कुछ नहीं खिलाना है। शिन बोलती है तुम मुझे कभी भी कॉल कर सकती हो। गोंग नाम का लड़का यू के पास आता है। इसकी कार से ही यू का एक्सीडेंट हुआ था। गोंग उसे बोलता है मुझे माफी मांगनी चाहिए। इवन वो उसे पैसे भी ऑफर करता है। गोंग उसे क्रेडिट कार्ड देता है और बोलता है और कुछ भी चाहिए हो तो बता सकती हो। यू सोचती है ये तो फाइनेंशियल कंपनी का चेयरमैन है ना, मुझे इसका फायदा उठाना होगा। यू घर आती है और यून को देखती है। एक्चुअली में यू को बच्चे पसंद नहीं थे पर यून बहुत ज्यादा क्यूट थी, इसीलिए यू बोलती है मैं इसकी मोम बनने की ट्राई करूंगी। तभी मोम आके यू पर गुस्सा करने लग जाती है, तुम्हारी वजह से मेरे बेटे को प्रॉब्लम हो रही है। यू चाकू लेके आती है और मोम को डरा देती है, आज के बाद कुछ बोला तो सही नहीं होगा। यू यून को बोलती है क्या तुम डर गई? यून बोलती है नहीं मम्मी आप तो कमाल हो। यू यून को शॉपिंग पर चलने को बोलती है। मोम चैन को बोलती है तुम्हारी वाइफ पागल हो गई है। चैन बोलता है इस टाइम पर आप उससे कोई पंगे मत लेना क्योंकि वो वीडियो वायरल हो गया है, अभी आप चली जाओ। मोम यू के रूम में आती है और वो गोंग का दिया हुआ क्रेडिट कार्ड देख लेती है, इवन ले भी लेती है। यू और यून शॉपिंग कर रहे थे, तभी वो एम्प्लॉय सोचती है ये तो गरीब है, कुछ भी खरीद नहीं पाएगी। You payment करने वाली थी पर उसके फोन की बैटरी लो थी। दूर से गोंग और उसकी बहन गन देख लेते हैं। वो एम्प्लॉय बोलती है आप कुछ खरीदना नहीं चाहती? यू बोलती है ऐसा तो कुछ भी नहीं है, तुम अपनी मैनेजर को बुलाओ, अपने कस्टमर से ऐसे बात करते हैं क्या? मैनेजर भी यू को बोलती है लगता है आपके पास पैसे नहीं हैं। तभी गन वहां आ जाती है, क्या कस्टमर से ऐसे बात करते हैं? मैनेजर सोचती है ये दोनों रिच लगते हैं इसलिए बोलती है नहीं यू की गलती है। गोंग बोलता है यहाँ कैमरा है तो झूठ मत बोलो। गन यू को बैंक कार्ड देती है। You payment करने वाली थी पर दूसरी एम्प्लॉय को बुलाती है जो अच्छी थी। मैनेजर माफी मांगने लग जाती है। गन बोलती है इतना सामान उठाकर कैसे ले जाओगी, हमारे साथ चलो। यू बोलती नहीं आपको प्रॉब्लम होगी।
गन बोलती है, तुम इतने ज्यादा अच्छे कब से हो गए? गोंग बोलता है, मेरी कार से इसका एक्सीडेंट हो गया था ना, इसीलिए। गन बोलती है, फिर तो तुम्हें यू की केयर भी करनी चाहिए। यू के मोम डैड घर आते हैं। इवन वो चैन को बोल रहे थे, तुम्हारी वजह से मेरी यू को पेन हुआ। चैन बहाना लगाने लग जाता है। इवन मोम डैड को मस्का भी मार रहा था। मैं तो अपनी मोम के कहने पर divorce लेना चाहता था, वरना तो मैं यू से जरा भी दूर नहीं रह सकता। यू समझ जाती है और बोलती है, मैं भी चैन के साथ ही रहना चाहती हूँ। चैन यू को बोलता है, वो रिपोर्टर एक वीक के लिए हमारी स्टोरी को रिकॉर्ड करना चाहता है। यू समझ जाती है चैन इतनी मिन्नतें क्यों कर रहा है। यू बोलती है, अब हम फैमिली है तो तुम्हारा साथ तो देना ही पड़ेगा ना। यू घर में देखती है वो क्रेडिट कार्ड नहीं है, तो वो चैन की मोम को बोलती है, मेरा क्रेडिट कार्ड आपने लिया है। मोम बोलती है, नहीं तो, पर यू समझ जाती है। यू के घर में वो रिपोर्टर्स आते हैं शो के लिए। शिव को देखकर मोम और चैन तो बदल ही जाते हैं। यू मॉर्निंग वॉक से आती है। शिव पूछती है, आप रोज जाते हो क्या? यू बोलती है, हाँ, फ्रेश एयर लेने। चैन बोलता है, जान मैंने तुम्हारे लिए ब्रेकफास्ट भी बना रखा है। शिव बोलती है, आप इस तरह से ही अपनी वाइफ की हेल्प करते हो क्या? चैन बोलता है, हाँ, क्योंकि मेरी वाइफ से मैं बहुत ज्यादा प्यार करता हूँ। शिव का पार्टनर बोलता है, मुझे लगता है चैन एक्टिंग कर रहा है, क्योंकि अगर वो अपनी वाइफ को प्यार करता तो divorce नहीं देना चाहता। नेक्स्ट डे भी शूटिंग हो रही थी। चैन की मोम देखती है यू बर्तन साफ कर रही है तो बोलती है, तुम मत करो, मैं हूँ ना। तभी आंटी आती है जिसको पेमेंट देना था लाइट बिल का। यू चैन की मोम को बोलती है, मेरे पास पैसे नहीं हैं, आप दे दो ना। मोम बोलती है, हाँ क्यों नहीं। वो अपना वॉलेट लाती है। यू बोलती है, मोम ये तो मेरा बैंक कार्ड है ना, जो खो गया था, आपने ले लिया था क्या? मोम बोलती है, नहीं तो। यू बोलती है, एक तो पहले ही मुझे घर में कोई पैसे नहीं देता, ये मेरे और मेरी बेटी के लिए थे, मुझे गोंग ने दिए थे। मोम बोलती है, तो क्या हुआ, तुमने थोड़ी पैसे दिए हैं, वैसे भी तुम यहाँ पड़ी हुई हो। शिव इशारा करती है, सब रिकॉर्ड कर लो। वो आंटी बोलती है, कैसी सास हो तुम, भला ऐसा कौन करता है। चैन यू से माफी मांगता है, मुझे पता नहीं था मोम ऐसा करेगी। यू समझ जाती है ये मस्का लगा रहा है। यू बोलती है, कोई नहीं। यू रात में बाहर आती है। चैन अपनी गर्लफ्रेंड से बात कर रहा था, इस शो के बाद मैं अपनी वाइफ से divorce ले लूंगा, वैसे चलो ना कल मिलते हैं। यू सोचती है कल का दिन तो कमाल होगा। यू घर से बाहर आती है। शिन पूछती है, क्या हुआ, हम कहीं जा रहे हैं क्या? यू बोलती है, आज कुछ इंटरेस्टिंग होने वाला है जिससे शो की टीआरपी अच्छी हो जाएगी। शिव बोलती है, ऐसा क्या हुआ है? यू उसे होटल में लाती है जहां उसका हस्बैंड अपनी गर्लफ्रेंड के साथ था।
यू बोलती है, जैसे ही हम रूम में जाएंगे तो शूटिंग कर लेना। यू अंदर आती है। चैन बोलता है, यहाँ तुम क्या कर रही हो? यू बोलती है, इस चुड़ैल के लिए तुम मुझे divorce देना चाहते थे क्योंकि तुम्हारा अफेयर पहले से ही चल रहा था। चैन बोलता नहीं, ऐसा तो नहीं है। यू बोलती है, तुम्हें divorce चाहिए हो तो मैं दे देती हूँ, इवन तुम पर केस भी करने वाली हूँ। यू एक ब्यूटी क्रीम बनाने वाली थी जिसके लिए उसे कुछ इंग्रेडिएंट्स चाहिए थे, इसलिए वो लेने जाती है जहाँ गोंग भी था। यू को वो इंग्रेडिएंट्स लेने के लिए चैन हेल्प करता है। गोंग यू को देखकर स्माइल कर रहा था और वो उसकी हेल्प कर देता है। एक्चुअली में यू ने अपने आप को बदलने का डिसाइड कर लिया था। यू अपने मोम डैड के घर आ गई थी यून को लेके। यू ब्यूटी प्रोडक्ट बनाने लगती है। वो पहले भी ये कर चुकी थी, इसीलिए उसे इतनी प्रॉब्लम नहीं होती। यू अब बहुत ही एक्सरसाइज करती है। गन अपने भाई गोंग को बोलती है, देखो मैंने टीवी पर क्या देखा। गन बोलती है, यू के हस्बैंड का एक्स्ट्रा अफेयर चल रहा है, इसीलिए divorce के लिए बोल रहा था। गोंग सोचता है यू ने बहुत झेला है, फिर भी उसके बावजूद हर बार वो स्माइल करती रहती है। गन बोलती है, मैं यू के घर जा रही हूँ। गोंग बोलता है, मुझे भी आना है। गन सोचती है, ये इतना फ्रेंडली कब से हो गया। गन और गोंग यू के घर आते हैं। सभी डिनर कर रहे थे। गन बोलती है, मेरे भाई को ऐसा खाना पसंद नहीं है। गोंग बोलता नहीं, मुझे पसंद है, ये अच्छा है, और स्माइल करता है। यू सोचती है, इसे क्या हो गया है। तभी यहाँ चैन आ जाता है, तुम तो बहुत हैप्पी हो, पर मेरा क्या, तुमने मुझे बर्बाद कर दिया है। मोम बोलती है, तुमने मेरी बेटी को बहुत हर्ट किया है, तुम्हारा अफेयर चल रहा था, उसका क्या। डैड बोलते, हम तुम्हें देखना नहीं चाहते, निकलो यहाँ से। चैन यू को मारने वाला था, गोंग उसे रोक लेता है। चैन बोलता है, ये तुम्हारे टाइप की नहीं है, तुम्हें इससे दूर रहना चाहिए। गोंग बाहर आता है। यू बोलती है, मैंने कुछ स्किन केयर प्रोडक्ट बनाए हैं। गोंग बोलता है, मैं देख लेता हूँ, मैंने बोला था ना मैं हेल्प करूँगा। यू बोलती है, मुझे तीन मंथ दे दो और भी मेहनत करूंगी। तीन महीने के बाद यू पतली और अट्रैक्टिव हो जाती है। इवन उसका फाइनली divorce भी हो चुका था। रिपोर्टर पूछता है, आपको कैसा लग रहा है। तभी चैन आ जाता है तो रिपोर्टर्स वहाँ से चले जाते हैं। गोंग यू को कंग्रेचुलेशन बोलता है। यू बोलती है, अब मैं फ्री हूँ, मैंने ऑनलाइन भी मेरे प्रोडक्ट के प्रमोशन कर दिए हैं, तो क्या तुम थोड़ा इन्वेस्ट करोगे? गोंग बोलता है, हाँ क्यों नहीं, पर तुम्हें प्रेजेंटेशन देना होगा। इन दोनों को चैन देख लेता है। यू गोंग के ऑफिस में आती है, वो प्रेजेंटेशन फाइल देती है। असिस्टेंट लेने वाला था पर गोंग उसे यू को टच नहीं करने देता। असिस्टेंट सोचता है बॉस को क्या हो गया है। यू ऑनलाइन स्ट्रीमिंग कर रही होती है। सभी बोल रहे होते हैं ये तो पहले मोटी थी पर अब देखो कितनी प्रीटी हो गई है। यू अपनी स्किन के प्रोडक्ट के बारे में बोलती है पर सभी बोल रहे थे कहीं ये फेक तो नहीं है। यू अपनी मोम को लेके आती है, देखो ये भी मेरी स्किन केयर प्रोडक्ट यूज करती है। गोंग भी ये देख रहा था।
गन बोलती है, कहीं तुम यू को लाइक तो नहीं करने लगे हो। गोंग यू के घर डिनर करने आता है और उसकी ब्यूटी को देखता ही रह जाता है। गोंग यू को बोलता है, पता नहीं चला पर मैं तुम्हें लाइक करता हूँ। इवन गोंग यू को अपनी खानदानी रिंग भी दे देता है। यून को भी गोंग पसंद था पर यू बोलती है, मैं तुम्हें लाइक नहीं करती हूँ। गोंग अपसेट होकर चला जाता है। मोम बोलती है, गोंग अच्छा लड़का है, इवन रिच भी है। यू बोलती है, पर वो तो मुझसे उम्र में छोटा है ना, और अब मैं प्रेग्नेंट नहीं हो सकती, उसे बाद में बेबी चाहिए होगा तो मैं उसकी लाइफ बर्बाद नहीं कर सकती। यू गोंग के पास आती है वो रिंग देने के लिए। तभी यू जा रही थी, कोई उसे किडनैप कर लेता है। मोम गोंग को कॉल करती है, क्या यू तुम्हारे साथ है? गोंग वापिस आता है और देखता है यू का फोन तो गिरा हुआ है। यू को चैन ने ही किडनैप किया था। चैन बोलता है, तुम्हारी वजह से मेरी लाइफ बर्बाद हो गई है, और वो उसके साथ गलत करने वाला था। तभी गोंग आके उसे बचा लेता है। तभी चैन गोंग को मारता है। गोंग बेहोश हो जाता है। यू बोलती है, मैं भी प्यार करती हूँ पर कहने से डर रही थी इसलिए मैंने नहीं बताया। गोंग हॉस्पिटल में था, वो देखता है यू भी वहीं पर है। यू बोलती है, क्या तुम ठीक हो, मैं डॉक्टर को बुलाऊं क्या? एक्चुअली में चैन को उन्होंने पकड़ लिया था। गोंग बोलता है, कहाँ जा रही हो, तुमने तो कहा था मुझसे प्यार करती हो, और रिंग भी देता है। यू उसे किस कर देती है, अब से मैं हमेशा तुम्हारे साथ ही रहूंगी। यहीं पर इस कहानी का दी एंड हो जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सारंगे, बाय बाय।